इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप paytm wallet का पैसा आप अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो भी बिना किसी चार्ज के। इस वीडियो में हम आपको ऐसे चार तरीका बताने वाले हैं जिससे आप बहुत ही आसानी से अपने paytm wallet का पैसा आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सो इस वीडियो में हम आपको paytm wallet का पैसा बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Paytm wallet to bank transfer करने के लिए आपको सबसे पहले पेटीएम ऐप को करना होगा ओपन। इसके बाद ऊपर में आपको सर्च बार देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको सिंपल करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना होगा रेंट पेमेंट। टाइप करते ही यहाँ पे आपको ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रेंट पेमेंट। सिंपल यहाँ पे आपको रेंट पेमेंट पर करना होगा क्लिक। इसके बाद ऊपर में आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, to bank account, to mobile, to UPI ID. आपको टू बैंक अकाउंट पर करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा select lender bank account. Simple यहाँ पे आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना बैंक यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा जिसमें आप paytm wallet to bank transfer आप करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल हमारा एसबीआई का है तो हम एसबीआई पर करेंगे क्लिक। इसके बाद आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना होगा। इसके बाद आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर फिर से यहाँ पे डालना होगा। इसके बाद अकाउंट होल्डर नेम आपको डालना होगा। इस, इसके बाद सिंपल आपको प्रोसीड पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आप जितना paytm wallet to bank transfer करना चाहते हैं यहाँ पे आपको अमाउंट डालना होगा। फॉर एग्जांपल हमें सौ रुपये ट्रांसफ़र करना है तो यहाँ पे हम सौ रुपये डालेंगे। इसके बाद प्रोसीड टू पे पर हम करेंगे सिंपल क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे आना होगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पेटीएम बैलेंस। यहाँ पे हमारे paytm wallet में अभी पाँच सौ रुपये हैं तो यहाँ पे हम पेटीएम बैलेंस पर सिंपल करेंगे क्लिक। यहाँ पे हमें एक रुपया एक्स्ट्रा पे करना होगा तभी हम paytm wallet to bank account transfer कर पाएंगे। तो जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं एक सौ एक रुपये हमें कुल करना होगा। यहाँ पे हम पे पर सिंपल करेंगे क्लिक। इसके बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होगा। इसके बाद आपके बैंक अकाउंट में आपका पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक से दो घंटे के अंदर आपके बैंक अकाउंट में पैसा क्रेडिट हो जाएंगे, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं। अब हम आपको दूसरा तरीका बताने वाले हैं जिससे आप बहुत ही आसानी से paytm wallet to bank transfer आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फिर से सर्च बार पर करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना होगा गोल्ड। गोल्ड टाइप करते ही यहाँ पे आपको ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा गोल्ड। यहाँ पे आपको सिंपल करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रोसीड। सिंपल आपको प्रोसीड पर करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको गोल्ड बाई करना होगा, यानी कि आपके paytm wallet के पैसे से आपको गोल्ड बाई करना होगा और उसे आपको सेल करना होगा। जैसे कि हमें सौ रुपये का गोल्ड बाई करना है तो यहाँ पे हम सौ रुपये डालेंगे।
सौ रुपये डालने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका वैल्यू अभी हमें zero point zero one nine zero gram अभी हमें देखने को मिल रहा है। तो चलिए हमें सबसे पहले यहाँ पे गोल्ड बाई करना होगा। गोल्ड बाई करने के लिए यहाँ पे आपको अमाउंट डाल देना होगा। इसके बाद प्रोसीड टू बाई यहाँ पे आपको सिंपल करना होगा क्लिक। यहाँ पे आप देख सकते हैं सौ रुपये का हमने गोल्ड बाई किए हैं, लेकिन यहाँ पे हमें तीन रुपये एक्स्ट्रा हमें देना पड़ेंगे। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा पेटीएम बैलेंस। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेटीएम बैलेंस पर आपको सिंपल सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पे। यहाँ यहाँ पे आपको कुछ टाइम लग सकता है, आपको वेट करना होगा। तो जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे एक सौ तीन रुपये का गोल्ड बाई कर लिए हैं, जिसका वैल्यू यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलिए आपको इसे सेल करना होगा। सेल करने के लिए आपको सिंपल बाइक आना होगा और बाइक आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको फिर से यहाँ पे सर्च करना होगा गोल्ड। गोल्ड सर्च करते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा गोल्ड का। इसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेल। सिंपल आपको सेल पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको ऊपर में आपका बैलेंस देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे आपको आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेम, आपको यहाँ पे अमाउंट यहाँ पे टाइप कर देना होगा, जैसे कि यहाँ पे हमारा अमाउंट है नाइन्टी सिक्स रुपया। इसके बाद यहाँ पे हम नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा proceed to sell. Proceed to sell पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड करना होगा जिसमें आप अपना पैसा लेना चाहते हैं। जैसे कि हमें इस अकाउंट पे चाहिए तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रोसीड टू सेल। सिंपल आपको प्रोसीड टू सेल पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपके रजिस्टर नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी यहाँ पे आपको डालना होगा। इसके बाद आपको कन्फर्म पर करना होगा क्लिक। इसके बाद कंफर्म पर क्लिक करते ही आपका paytm wallet का पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो चलिए हम आपको तीसरा तरीका के बारे में बताने वाले हैं कि आप किस तरह से paytm wallet का पैसा आप अपने बैंक अकाउंट में आप कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। paytm wallet का पैसा यूज करने के लिए आप बहुत ही आसानी से बिल पेमेंट्स वगैरह भी आप कर सकते हैं। आप चाहें तो बहुत ही आसानी से मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, डीटीएच रिचार्ज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक बिल पेमेंट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड का पेमेंट कर सकते हैं, गैस बुक कर सकते हैं और भी कई सारे और भी आपको कई सारे यहाँ पे सर्विस देखने को मिल जाते हैं, जिससे आप बहुत ही आसानी से paytm wallet का पैसा आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि हमें मोबाइल रिचार्ज करना है तो हम मोबाइल रिचार्ज पर सिंपल करेंगे क्लिक। इसके बाद यहाँ पे हमें मोबाइल नंबर डालना होगा जो हमें रिचार्ज करना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपको अमाउंट डालना होगा, आपको कितना का रिचार्ज करना है यहाँ पे आपको अमाउंट डालना होगा। इसके बाद आपको सिंपल प्रोसीड पर करना होगा क्लिक। प्रोसीड पर क्लिक करते ही यहाँ पे आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पे। सिंपल आपको पे पर करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पेटीएम बैलेंस। सिंपल आपको पेटीएम बैलेंस को सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको सिंपल पे पर करना होगा क्लिक। पे पर क्लिक करते ही आपका बहुत ही आसानी से मोबाइल रिचार्ज हो जाएगा आपके paytm wallet के पैसे से, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से paytm wallet का पैसा आप यूज कर सकते हैं। अब चलिए हम आपको चौथा तरीका बताने वाले हैं कि आप किस तरह से paytm wallet का पैसा आप बहुत ही आसानी से आप अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी भी एक दुकान में जाना होगा। वहाँ पे आपको एक पेटीएम बिजनेस का एक क्यूआर कोड देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं।
इसी तरह के क्यूआर कोड को आप स्कैन करके आप पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं पेटीएम बिजनेस अकाउंट बनाने के लिए तो इसके ऊपर हमने पहले से एक वीडियो बना रखे हैं, अगर आपको देखना है तो उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको पेटीएम अकाउंट ओपन करना है और नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्कैन एनी क्यूआर, सिंपल यहाँ पे आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको क्यूआर कोड को स्कैन करना होगा। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे एक क्यूआर कोड को स्कैन कर लिए। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पेटीएम बैलेंस, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद ऊपर में आपको अमाउंट डालना होगा जितना पैसा आप ट्रांसफर करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे सौ रुपये डाल दिए। इसके बाद आपको सिंपल पे पर करना होगा क्लिक। पे पर क्लिक करते ही आपका बहुत ही आसानी से पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं। तो इस तरह आप बहुत ही आसानी से paytm wallet to bank transfer आप कर सकते हैं। I hope friends आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं किसी और ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।